हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं पबली किचेन आज हम खजूर की ड्राइ फ्रूट वाली बर्फी बनाएंगे चलिए देखते हैं इसको हम कैसे बनाते हैं खजूर की बर्फी बनाने के लिए हमने 400 ग्राम कजूर लिया है यह सीडलेस खजूर हैं हमारी 50 ग्राम हमने काजू को हमने इस तरह से बरीक बरीक काट लिया है 50 ग्राम हमने बदाम लिये हैं बदाम को भी छोटे छोटे पीसिज में काट लिया है आदा चमच छोटी लच्ची का पोडर और चार छोटे चमच खस खस के और दो चमच हमने पिस्ता लिया है दो चमच हम भर के देशी घीटा लेंगे अब हम खजूरों को ऊच्छी तरह से एक बार खोल के देख लेंगे साफ करके देख लें अच्छी तरह से साफ करेंगे कि इसमें से कोई तिनका या कोई गिटक वोगएरा कोई रहा गी हो वैसे तो गुटली वैसे तो यह सीट्लेस है लेकिन फिर भी हमें इसको चेक करना है कि कहीं कोई गुटली तो नहीं रह गी है अंदर या फिर कोई तिनका हो या कुछ सफाव कर लेंगे अच्छी तरह से चक्कू की सहता से एक तो इसके हम पीसीज भी काट लेंगे छोटे-छोटे ताकि इसको हमें ग्राइंड करने में अ उसको चेक कर लें यह थोड़ी गीली हो तोड़ी मतलब इसके अंदर फोड़ा सा गुदा जयदा हो ड्राइं नहीं होनी चाहिए छी तो वह घ्राइंड होने में थोड़ा मुश्किल लगेंगे यह दिखिये इस में से फिर भी हमारी एक आदी गुटली निकली आई इस तर सारी साफ भी हो जेंगी और इनके छोटे-छोटे पीसिस भी आप काट लो सर्दियों में जो गिली वली खजूर आती है वो लेनी है अपने इस तरह से हम इनको सबको साफ भी कर लेंगे और छोटा-छोटा काट लेंगे अब हम एक मिक्सिंग जार लेंगे उसके अंदर इसको डाल के ग्राइंड करेंगे और ग्राइंड करने के लिए हम इसको धीरे धीरे रुक रुक के दो तीन बार करेंगे और साथ साथ में चम्मच से इसको हिलाते रे उपर नीचे करेंगे ताकि वो सारी साइड से अच्छी तरह से ग्राइंड होजे ये हमारी पेस्ट बनके खजूर की देखिए त्यार होगी है दरदरी पेस्ट बनी है ये अब हम एक नॉंस्टिक पैन या कड़ाई लेंगे और उसके अंदर हम सबसे पहले जो हमने पॉपी सीट्स ली थी खस खस उसको हम ड्राई रोस्ट करेंगे थोड़ी देर ये इसको हमने ड्राई रोस्ट करना है चार चमज हमने लिये है छोटे चार चमज कलर चेंज होने लग गया थोड़ा सा और हलका सा ब्राउनिश होना चुरू हो गया अब इसको हम निकाल लेंगे अब हम कड़ाई में आधा चमज घी डालेंगे और उसके अंदर हम बदाम, काजू और पिस्ते को रोस्ट कर लेंगे एक मिनट इसको भी रोस्ट करेंगे, जैदा नहीं हमने करना इसको थोड़ा सा हम पिस्ता अपना गार्निश करने के लिए रख लेंगे पिस्ता और खस-खस थोड़ी सी हमने रख लेनी है, उसको बाद में हम गार्निश करेंगे एक मिनट हमने इसको भूनना है, इसको भी जैदा देर नहीं भूनना हमने, सिरफ इसको मौश्चर निकलेगा जैसे ही कलर चेंज होने लगे, आप इसको निकाल लें अब हम दो चम्मज देसी घी डाल देंगे और घी डालके इसके अंदर जो खजूर की पेस्ट है उसको थोड़ा सा भूननेंगे अब इसके अंदर सारी खजूर की पेस्ट डाल देंगे और इसको भून लेंगे, ये थोड़ा सा स्टिक्की है, पेस्ट जो होती है वो स्टिक्की होती है, इसको ज़रा थोड़ा सा आपको पहले दम लगाना पड़ेगा, भून ले सारी साइट से इसको, और non-stick कड़ाई लेंगे तो ज्यादा अच्छा है नि तो ये सारा चिपक ज अब और जो sticky होता है इसलिए आप इसको एकदम जो चमच के उपर चिपकता है इसको चक्कु से या किसी चीज से साफ करते रहे और ये देखे हमारा इसका color change हो गया अब पांच-साथ मिनट इसको आप भून ले थोड़ा soft होगी है अब ये अब हम इसके अंदर dry fruit डाल देंगे ये dry fruit डाल के इसको mix कर ले सारा अब को इस तरह से ही चमच उलड़ पलड़ करके इसको mix करना है ये हमने छोटी लची का powder डाल देना है और खस-खस डाल देंगे थोड़ी सी खस-खस हम रख लेंगे अपने गार्णिश करने के लिए अब इसको अच्छी तरह से चमच से आप mix कर लें ये इसको उपर नीचे करके सारा ड्राइफूट इसके अंदर mix कर दें जितना ड्राइफूट आप डालोगे उतना ही इसका स्वाद आएगा अच्छा और अब इसको हम एक प्लेट के अंदर डख लेंगे थोड़ा सा ठंडा होने के लिए बहुत जैदा भी नहीं हमने करना इसको थोड़ा ठंडा हो जाए ताकि हम इसको टच अच्छी तरह से कर सके एक प्लेट में निकाल लेंगे इस तरह प्लेट में निकाल लें और हाथ को थोड़ा सा grease कर लें ताकि हाथों में ये चिपके ना भी गरम है बहुत ज्यदा और इस तरह से इसको थोड़ा सा अच्छी तरह से हाथ से दबा दबा के इसको mix कर ले और इसको लट लट करके एक बार थोड़ा ठंडा कर लें देखे थोड़ा ठंडा अगर हो गया है तो इसके दो पार्ट कर लो आप एक chopping board ले ले उसको थोड़ा सा घी से grease कर ले या किसी भी आप चकले पर भी कर सकते हो किसी भी आप चीज जो प्लेन सर्फिस होना चाहिए इसके दो पार्ट कर ले और दो पार्ट करके इनका 1 रूल बना ले इसी तरह ऐसे आप दून ओ रूल बनाके रख ले व lending को लेखो रूप के दो रूल बनके तयार हो गए इसी तरह से हम दूसरे रोल को भी त्यार कर लेंगे दिखिए कितना अच्छा लग रहा है इन्ही अच्छी शाइनिंग आ रही है इसकी अब दूसरे को भी हम इसी तरह से कर ले सारी साइड से गुमा के सारी साइड पे अपने इसको चिपका लेना है खस खस और उपिस्ते को देखिए दोनों को रोल हमारे त्यार हो गए है और कितनी बड़े लग रहा है शाइनिंग आ रही है कितनी इसकी अब हम एक सिल्वर फॉइल ले लेगे और इसके अंदर इसकी बैप करके पेक कर लेगे इसको इस तरह से त्वाइट थोड़ा सा एक नचने के लिए रखते 수े मैं इसको बाइचे प्रिजब में निब कर देखिए है यह अब अब हम निकाल के देखेंगे, चेक कर रहे हैं, ये बर्फी हमारी बड़ी अच्छी तरह से सेट होगी है, हाथ लगाने से पता चल जाता है, हाड होगी है, अब इसको हम खोल लेंगे, सिल्वर फाइल को खोल के, और इसके मन चाहे कार के, पिस्स काट लेंगे, ये वाँ, क्य आदे आदे इंच के पीस के, छोटे छोटे इसके आदे इंच से थोड़े से कम पीस, इसको काट लें, थोड़ा चक्कु तेज लें, ये दिखें कितने अच्छे पीस काट रहे हैं हमारे, हाड हो जाता है, इसको थोड़ा चक्कु तेज चाहिए काटने में, इस तरह से हम स अगर आपको मेरी ये रैस्पी अच्छी लगे तो प्लीज अपने व्यूज मेरे साथ शेयर जरूर करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए रैड बटन क्लिक करना ना भूले रैट हैंड पे बैल आइकोन जरूर दबाएं ताकि आपको मेरी हर वीडियो की नोटिफकेशन पहुच सके और अपने कमेंट्स मेरे साथ शेयर जरूर करें थैंक यू एंड हैव नाइस डे